हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Gk track पर। दोस्तों आज इस वीडियो में हम इंडियन Art and Culture 2024 से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज देखने वाले हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किस राज्य में चंदूवी त्यौहार मनाया गया है? तो देखिए 2024 में चंदूबी त्यौहार कहाँ मनाया गया? तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, असम राज्य में चंदूबी त्यौहार मनाया गया। देखिए चंदूबी महोत्सव असम के कामरूप जिले में चंदूबी झील के किनारे मनाया जाता है। यह महोत्सव हर साल नए साल के पहले दिन से शुरू होकर पाँच दिनों तक चलता है। इस साल चंदूबी महोत्सव ने अपनी चौदहवीं वर्षगांठ मनाई है। कार्बी युवा महोत्सव 2024 किस राज्य में मनाया गया? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, असम राज्य में ही कार्बी युवा महोत्सव भी मनाया गया। देखिए कार्बी युवा महोत्सव 2024 असम के दीफू में मनाया गया था। इस महोत्सव में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, असम के राज्यपाल गुलाब चंद्र कटारिया और मुख्यमंत्री डॉक्टर हिमंत विश्व शर्मा शामिल हुए थे। हाल ही में 27वां अंतर्राष्ट्रीय युवा महोत्सव कहाँ मनाया गया? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा, नासिक महाराष्ट्र में 27वां अंतर्राष्ट्रीय युवा महोत्सव मनाया गया। देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नासिक में 27वें युवा महोत्सव का उद्घाटन किया। 27वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्देश्य युवाओं को अपने कौशल और प्रतिभा दिखाने के लिए एक मंच प्रदान करना है। केंद्रीय मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने किस स्थान पर 17वें दिव्य कला मेले का उद्घाटन किया? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर इसका सी हो जाएगा, रायपुर में डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने 17वें दिव्य कला मेले का उद्घाटन किया है। देखिए केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने 17 अगस्त 2024 को रायपुर में 17वें दिव्य कला मेले का उद्घाटन किया। यह मेला दिव्यांग कारीगरों और उद्यमियों को सशक्त बनाने पर ध्यान केंद्रित करता है। यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में ऐतिहासिक मोइदम को शामिल किया गया, यह किस राज्य में स्थित है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, ये मोइदम असम राज्य में स्थित है। देखिए असम में स्थित मोइडम्स को 2024 में विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया। ये भारत का 43वां धरोहर स्थल बना है। यह स्थल ताई अहोम राजवंश की विशिष्ट समाधि प्रणाली का प्रमाण है।
हाल ही में तिरंगा बर्फी को किस स्थान के लिए जीआई टैग मिला है? तो देखिए, तिरंगा बर्फी को किस स्थान के लिए जीआई टैग मिला? तो करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, वाराणसी के लिए जीआई टैग मिला है तिरंगा बर्फी को। देखिए, वाराणसी की तिरंगा बर्फी को जीआई टैग मिल गया है। इसके साथ ही उत्तर प्रदेश का वाराणसी शहर सबसे अधिक जीआई टैग वाला शहर बन गया, जहां कुल चौंतीस जीआई टैग है। राष्ट्रपति भवन में स्थित दरबार हॉल को कौन सा नाम दिया गया है? तो देखिए, करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर इसका बी हो जाएगा, गणतंत्र मंडप। ये राष्ट्रपति भवन में स्थित दरबार हॉल का नया नाम रखा गया है। देखिए, राष्ट्रपति भवन के दरबार हॉल का नाम बदलकर गणतंत्र मंडप कर दिया गया है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 25 जुलाई 2024 को इस बारे में घोषणा की थी। राष्ट्रपति भवन के अशोक हॉल का नाम बदलकर भी अशोक मंडप कर दिया गया है। किस राज्य में भारत का पहला रोडोडेंड्रॉन या बुरांस उद्यान खोला गया? तो देखिए, करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, उत्तराखंड राज्य में ये जो नया उद्यान है ये खोला गया है। देखिए, देश का पहला बुरांश या रोडोडेंड्रॉन मुनस्यारी गांव उत्तराखंड में विकसित किया गया है, जहां 35 किस्म के फूल हैं और 5 किस्म केवल उत्तराखंड में ही पाई जाती है। यहाँ पर 35 किस्म के फूल लगाए गए हैं, जिनमें से जो 5 है वो केवल उत्तराखंड राज्य में ही पाई जाती है। भारतीय ओलंपिक अनुसंधान और शिक्षा केंद्र किस राज्य में शुरू हुआ? तो देखिए, यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, गुजरात राज्य में शुरू किया गया है भारतीय ओलंपिक अनुसंधान और शिक्षा केंद्र। देखिए, भारतीय ओलंपिक अनुसंधान एवं शिक्षा केंद्र गुजरात के गांधीनगर जिले में राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय में शुरू हुआ है। इस केंद्र का उद्घाटन भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष और प्रसिद्ध धाविका पीटी उषा के द्वारा किया गया था। हाल ही में पेन प्रिंटर पुरस्कार 2024 किसने प्राप्त किया? तो देखिए, करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, अरुंधति रॉय के द्वारा पेन प्रिंटर पुरस्कार 2024 जीता गया। देखिए, लेखिका अरुंधति रॉय को 2024 का पेन प्रिंटर पुरस्कार दिया गया। उन्हें 10 अक्टूबर 2024 को ब्रिटिश लाइब्रेरी द्वारा सह आयोजित एक समारोह में ये पुरस्कार प्रदान किया जाएगा। यूनेस्को ने हाल ही में भारत के किस शहर को भारत का पहला साहित्य शहर या सिटी ऑफ लिटरेचर के रूप में मान्यता दे दी है? तो देखिए, करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर इसका बी हो जाएगा, कोझिकोड केरल को भारत का पहला साहित्य शहर या सिटी ऑफ लिटरेचर के रूप में मान्यता दी गई है। देखिए, यूनेस्को ने केरल के कोझिकोड को भारत का पहला साहित्य का शहर घोषित किया है। कोझिकोड में 500 से ज़्यादा लाइब्रेरी और 70 से ज़्यादा पब्लिशर्स हैं।
भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव आईएफएफआई के पचपनवें और छप्पनवें संस्करण के महोत्सव निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर इसका सी हो जाएगा, शेखर कपूर को नियुक्त किया गया है। देखिए, फिल्मकार शेखर कपूर को भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के पचपनवें और छप्पनवें संस्करण के महोत्सव निदेशक नियुक्त किया गया है। साल 2020 से 2023 तक वे पुणे के भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान के अध्यक्ष रहे हैं। विश्व धरोहर समिति का छियालीसवां सत्र 21 से 31 जुलाई 2024 तक कहाँ आयोजित किया गया? तो देखिए, करेक्ट ऑप्शन इसका ए हो जाएगा, नई दिल्ली में आयोजित किया गया ये समारोह। देखिए, यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति का छियालीसवां सत्र 21 से 31 जुलाई 2024 तक नई दिल्ली के भारत मंडपम में आयोजित किया गया था। यह पहला मौका था जब भारत ने विश्व धरोहर समिति की बैठक की मेजबानी की। समिति ने 26 नए स्थलों को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया। भगवान जगन्नाथ की विश्व प्रसिद्ध रथ यात्रा किस शहर में आयोजित की जाती है? तो देखिए, करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, पुरी में जगन्नाथ जी की जो विश्व प्रसिद्ध रथ यात्रा है वो आयोजित की जाती है। देखिए, भगवान जगन्नाथ की विश्व प्रसिद्ध रथ यात्रा ओडिशा के पुरी शहर में आयोजित की जाती है। यह भारत और दुनिया की सबसे पुरानी रथ यात्रा है। इस यात्रा में भगवान जगन्नाथ के साथ साथ उनके भाई बलभद्र और बहन सुभद्रा के भी रथ शामिल होते हैं। प्रभा वर्मा को किस प्रतिष्ठित पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो देखिए, इनमें से कौन से पुरस्कार से सम्मानित किया गया है प्रभा वर्मा को? तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, सरस्वती सम्मान 2024 से सम्मानित किया गया है प्रभा वर्मा को। देखिए, प्रख्यात मलयालम कवि और लेखिका प्रभा वर्मा को प्रतिष्ठित तैंतीसवें सरस्वती सम्मान के लिए चुना गया। उन्होंने 2022 में प्रकाशित अपने पद्य उपन्यास रौद्र सात्विकम के लिए ये पुरस्कार जीता है। सैंतीसवें सूरजकुंड शिल्प मेला कहाँ आयोजित किया गया? तो देखिए, सैंतीसवां जो सूरजकुंड शिल्प मेला है तो करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, सूरजकुंड फरीदाबाद में ये मेला आयोजित किया गया। देखिए, सैंतीसवां सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला हरियाणा के फरीदाबाद में आयोजित किया गया था। इस मेले का उद्घाटन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किया। यह मेला भारतीय लोक परंपराओं और सांस्कृतिक विरासत का उत्सव है। 22 जनवरी 2024 को अयोध्या में रामलला के प्राण प्रतिष्ठा समारोह का नेतृत्व किसने किया? तो देखिए, किसके द्वारा किया गया था? तो करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा रामलला के प्राण प्रतिष्ठा समारोह का नेतृत्व किया गया था। देखिए, अयोध्या मंदिर में नई रामलला की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा की गई। इस कार्यक्रम का नेतृत्व प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया था।
पटचित्र जो हाल ही में खबरों में था, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की एक लोकप्रिय कला है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा। पटचित्र जो है वो ओडिशा की एक लोकप्रिय कला है। देखिए, पटचित्र भारत के ओडिशा की एक पारंपरिक पेंटिंग है। ये पेंटिंग हिंदू पौराणिक कथाओं पर आधारित है और विशेष रूप से जगन्नाथ और वैष्णव संप्रदाय से प्रेरित है। हॉर्नबिल फेस्टिवल किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में मनाया जाने वाला एक सांस्कृतिक उत्सव है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन करेक्ट है, नागालैंड में मनाया जाता है हॉर्नबिल फेस्टिवल। देखिए हॉर्नबिल फेस्टिवल नागालैंड में मनाया जाने वाला एक सांस्कृतिक उत्सव है। इस त्यौहार में नागा जनजाति अपनी कला का प्रदर्शन करती है। यह त्यौहार पहली बार साल 2000 में मनाया गया था। कौन सा राज्य दक्षिण भारतीय जनजाति ज्ञान केंद्र कानू शुरू करेगा? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, कर्नाटक राज्य के द्वारा भारतीय जनजाति ज्ञान केंद्र कानू शुरू किया जाएगा। देखिए हाल ही में कर्नाटक के चामराजनगर जिले के बी आर हिल्स में आदिवासी स्वास्थ्य संसाधन केंद्र में कानू का शुभारंभ किया गया। कानू दक्षिण भारत के लिए एक आदिवासी ज्ञान केंद्र है। इसका लक्ष्य दक्षिण भारतीय आदिवासियों के इतिहास, संस्कृति और रीति रिवाजों के बारे में पहला ज्ञान केंद्र बनना है। भगवान हनुमान की 90 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा स्टेच्यू ऑफ यूनियन का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा। अमेरिका में हनुमान जी की 90 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा जिसका नाम रखा गया है स्टेच्यू ऑफ यूनियन, इसका उद्घाटन किया गया। देखिए भगवान हनुमान की 90 फुट ऊंची कांस्य प्रतिमा स्टेचू और स्टेच्यू ऑफ यूनियन का अनावरण अमेरिका के टेक्सास के शुगरलैंड में स्थित अष्टलक्ष्मी मंदिर में किया गया। यह प्रतिमा भारत के बाहर सबसे ऊंची और अमेरिका की तीसरी सबसे ऊंची प्रतिमा है। नौवां पक्के पागा हॉर्नबिल उत्सव 2024 किस राज्य में मनाया गया? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा। अरुणाचल प्रदेश में नौवां पक्के पागा हॉर्नबिल उत्सव मनाया गया। देखिए नौवां पक्के पागा हॉर्नबिल महोत्सव अरुणाचल प्रदेश में मनाया गया। यह महोत्सव वन्य जीव और प्रकृति संरक्षण के लिए मनाया जाता है। असम में मां कामाख्या दिव्य लोक परियोजना का उद्घाटन और शिलान्यास किसने किया? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा। नरेंद्र मोदी के द्वारा मां कामाख्या दिव्य लोक परियोजना का उद्घाटन किया गया। देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने असम के गुवाहाटी में मां कामाख्या दिव्य लोक परियोजना की आधारशिला रखी है। कामाख्या मंदिर गुवाहाटी शहर के पास नीलांचल पहाड़ी पर स्थित है। इसकी स्थापना राजा भगदत्त शशांक ने 7वीं शताब्दी में की थी।
नालंदा विश्वविद्यालय में अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा संस्थान के नए परिसर का उद्घाटन किसने किया? तो देखिए किसके द्वारा ये उद्घाटन किया गया है, तो करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा नरेंद्र मोदी जी के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा संस्थान के नए परिसर का उद्घाटन किया गया। देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बिहार के राजगीर में स्थित नालंदा विश्वविद्यालय के नए परिसर का उद्घाटन किया। इस परिसर को बनाने में एक हज़ार सात सौ उनचास करोड़ रुपए का खर्च आया है। थाईपुसम महोत्सव 2024 किस राज्य में मनाया गया? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, तमिलनाडु राज्य में थाईपुसम महोत्सव मनाया गया। यमुना एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण और बेबू प्रोजेक्ट एलएलपी ने किस स्थान पर फिल्म सिटी विकसित करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, ग्रेटर नोएडा में फिल्म सिटी बनाने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। देखिए उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने ग्रेटर नोएडा में एक फिल्म सिटी विकसित करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। यमुना एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण और बेबू प्रोजेक्ट एलएलपी फिल्म निर्माता बोनी कपूर और आशीष भूटानी के स्वामित्व में हैं। किस भारतीय डॉक्यूमेंट्री फिल्म ने 18वें मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में अंतर्राष्ट्रीय श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ वृत्तचित्र के लिए गोल्डन कोच पुरस्कार जीता? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा, सुनहरा धागा। इसने सर्वश्रेष्ठ वृत्तचित्र के लिए गोल्डन कोच पुरस्कार जीता है। देखिए निष्ठा जैन द्वारा निर्देशित भारतीय documentary film the golden thread ने 18वें मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में सर्वश्रेष्ठ डॉक्यूमेंट्री फिल्म के लिए गोल्डन कोच पुरस्कार जीता है। किस शहर में दुनिया का सबसे बड़ा संग्रहालय युग युगीन भारत बनाया जाएगा? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर इसका सी हो जाएगा, नई दिल्ली में दुनिया का सबसे बड़ा संग्रहालय जिसका नाम युग युगीन भारत होगा, इसका निर्माण किया जाएगा। देखिए दुनिया का सबसे बड़ा संग्रहालय युग युगीन भारत नई दिल्ली में बनाया जाएगा। इसे सेंट्रल विस्टा पुनर्विकास परियोजना के तहत बनाया जा रहा है। इस संग्रहालय में राष्ट्रीय संग्रहालय की कलाकृतियां रखी जाएंगी। संयुक्त अरब अमीरात में पहले हिंदू मंदिर का उद्घाटन किसने किया? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा संयुक्त अरब अमीरात में पहले हिंदू मंदिर का उद्घाटन किया गया। संयुक्त अरब अमीरात में बने पहले हिंदू मंदिर का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 14 फरवरी 2024 को किया। यह मंदिर पश्चिम एशिया का सबसे बड़ा मंदिर है। इस मंदिर का निर्माण नागर शैली में किया गया है।
पुरातत्वविदों ने हाल ही में किस स्थान पर सबसे पुराना ज्ञात कोहल स्टिक, एक प्रकार का प्राचीन आईलाइनर पाया है? तो देखिए कौन सी जगह से ये मिला है, तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, तुर्की से ये पाया गया है, तो बी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। हाल ही में विश्व शिल्प परिषद द्वारा किस शहर को वर्ल्ड क्राफ्ट सिटी के रूप में नामित किया गया? तो देखिए इनमें से कौन सी है जिसे वर्ल्ड क्राफ्ट सिटी के रूप में नामित किया गया है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा, श्रीनगर को वर्ल्ड क्राफ्ट सिटी के रूप में नामित किया गया है। देखिए श्रीनगर विश्व शिल्प परिषद द्वारा वर्ल्ड क्राफ्ट सिटी के रूप में मान्यता प्राप्त करने वाला चौथा भारतीय शहर बन गया है। किस मंदिर को एशिया में सबसे अधिक फोटोजेनिक यूनेस्को साइट का नाम दिया गया है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, अंकोर वाट मंदिर को एशिया में सबसे अधिक फोटोजेनिक यूनेस्को साइट का नाम दिया गया है। देखिए कंबोडिया के अंकोर वाट को एशिया में सबसे ज्यादा फोटोजेनिक यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल का खिताब मिला है। टाइम्स ट्रेवल में इसे ये खिताब दिया गया है। मद्रास संगीत एकेडमी द्वारा प्रतिष्ठित संगीत कलानिधि पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, टी एम कृष्णा को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। देखिए मद्रास संगीत अकेडमी ने भारतीय कर्नाटक गायक थोदुर मधुबसी कृष्णा को संगीत कलानिधि पुरस्कार से सम्मानित किया है। टी एम कृष्णा को ये पुरस्कार संगीत में उनके योगदान और सामाजिक सुधारों को प्रोत्साहित करने के लिए दिया गया है। काला घोड़ा कला महोत्सव 2024 किस राज्य में आयोजित किया गया? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, महाराष्ट्र राज्य में काला घोड़ा कला महोत्सव का आयोजन किया गया था। कांस फिल्म महोत्सव में ग्रैंड प्रिक्स पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय फिल्म निर्माता कौन बने? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, पायल कपाड़िया पहली पुरस्कार जीतने वाली भारतीय फिल्म निर्माता बनी है। देखिए पायल कपाड़िया ने अपनी film all we imagine as light के लिए ग्रैंड प्रिक्स पुरस्कार जीता। Payal Kapadia Cannes film festival में ग्रैंड प्रिक्स पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय बनी है। एक अन्य भारतीय cinematographer Santosh Sivan 2024 Cannes film festival में प्रतिष्ठित पियरे एंजेनिक्स ट्रिब्यूट पुरस्कार जीतने वाले पहले एशियाई बने हैं। घुमंतु महोत्सव 2024 का आयोजन कहाँ संपन्न हुआ? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, लद्दाख में घुमंतु महोत्सव का आयोजन किया गया था। देखिए घुमंतु महोत्सव का चौथा संस्करण लद्दाख में 27 और 28 जुलाई को दो जीवंत दिनों के उत्सव के बाद 28 जुलाई को संपन्न हुआ।
किस राज्य में दुनिया के पहले ओम आकार के मंदिर का उद्घाटन किया गया? तो देखिए किस राज्य में किया गया ये, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा, राजस्थान में दुनिया के पहले ओम आकार के मंदिर का उद्घाटन किया गया। देखिए दुनिया के पहले ओम आकार के मंदिर का उद्घाटन राजस्थान के पाली जिले के जाडन गांव में किया गया। इसका उद्घाटन राजस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने किया। यह मंदिर उत्तर भारतीय वास्तुकला की नागर शैली में बना है। किस राज्य में 9 साल बाद भैंसों की लड़ाई, जिसे मोहजूज के नाम से जानते हैं, फिर से शुरू की गई? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, असम राज्य में ये फिर से इसकी शुरुआत की गई है। देखिए 9 साल बाद असम में पारंपरिक भैंसा लड़ाई मोहजुज का आयोजन फिर से शुरू किया गया। देखिए असम में बिहू मनाया जाता है और बिहू 3 बार मनाया जाता है, रंगोली बिहू, काती बिहू और माघ बिहू। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 206 फीट ऊंची प्रतिमा स्टेच्यू ऑफ सोशल जस्टिस का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, आंध्र प्रदेश राज्य में इसका उद्घाटन किया गया। देखिए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 206 फीट ऊंची प्रतिमा स्टेच्यू ऑफ सोशल जस्टिस का उद्घाटन आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में किया गया। यह भारत की चौथी सबसे ऊंची मूर्ति है। यह प्रतिमा 125 फीट ऊंची और 21 फीट ऊंचे आधार भवन पर खड़ी है। किस राज्य में मकरा विलक्कू उत्सव 2024 मनाया गया? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा, केरल राज्य में मकरा विलक्कू उत्सव 2024 मनाया गया। देखिए मकरा विलक्कू उत्सव साल 2024 में केरल के सबरीमाला मंदिर में मनाया गया। मकर विलक्कू केरल में मकर संक्रांति के दिन मनाया जाने वाला एक वार्षिक उत्सव है। पीएम नरेंद्र मोदी ने महाराष्ट्र के किस स्थान से आठ अमृत योजना शुरू की? तो देखिए कौन से स्थान से शुरू की, तो करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, सोलापुर से स्टार्ट की है आठ अमृत योजना। पेंडियाला लक्ष्मी किस डांस से संबंधित है जिन्हें प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, कुचिपुड़ी नृत्य से संबंधित है पेंडियाला लक्ष्मी, जिन्हें हाल ही में राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। पेंडियाला लक्ष्मी प्रिया एक कुचिपुड़ी नृत्यांगना है और उन्हें प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 25 जनवरी 2024 को विज्ञान भवन में आयोजित एक समारोह में उन्हें ये पुरस्कार दिया है।
हाल ही में दक्षिण भारत सांस्कृतिक केंद्र भारत के किस शहर में स्थापित किया गया? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, हैदराबाद में दक्षिण भारत सांस्कृतिक केंद्र का उद्घाटन किया गया। देखिए हैदराबाद में पूर्व उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू और केंद्रीय मंत्री जी किशन रेड्डी ने संगीत नाटक के रीजनल एकेडमी का उद्घाटन किया। इसे दक्षिण भारत सांस्कृतिक केंद्र नाम दिया गया है। किस शहर में प्रधानमंत्री मोदी ने दुनिया के सबसे बड़े सम्मेलन केंद्र यशोभूमि कन्वेंशन का उद्घाटन किया? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, नई दिल्ली में यशोभूमि कन्वेंशन का उद्घाटन किया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली के द्वारका में स्थित यशोभूमि कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन किया। ये भारत का सबसे बड़ा एलईडी मीडिया अग्रभाग वाला कन्वेंशन सेंटर है। प्रधानमंत्री मोदी ने किस राज्य में वीर लाचित बरफुकन की 125 फीट की प्रतिमा का उद्घाटन किया? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा, असम में इस प्रतिमा का उद्घाटन किया गया। देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पूर्वी असम के जोरहाट में जनरल लाचित बोरफुकन की 125 फुट की कांस्य प्रतिमा का अनावरण किया। लाचित बोरफुकन अहोम साम्राज्य के एक प्रसिद्ध सेना कमांडर थे। दुनिया का सबसे बड़ा राम मंदिर किस राज्य में बनेगा? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, बिहार राज्य में दुनिया का सबसे बड़ा राम मंदिर बनेगा। दुनिया के सबसे बड़े राम मंदिर विराट रामायण मंदिर का निर्माण बिहार के पूर्वी चंपारण जिले में शुरू किया गया है। हाल ही में व्यास सम्मान 2023 से किसे सम्मानित किया गया? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, पुष्पा भारती को व्यास सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया है। विश्व का सबसे बड़ा हड़प्पा संस्कृति संग्रहालय किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, हरियाणा राज्य में विश्व का सबसे बड़ा हड़प्पा संस्कृति संग्रहालय स्थापित किया जाएगा। हड़प्पा संस्कृति का दुनिया का सबसे बड़ा संग्रहालय हरियाणा के हिसार जिले के राखीगढ़ी गांव में बनाया जा रहा है। इस संग्रहालय में करीब 5000 साल पुरानी सिंधु घाटी की कलाकृतियां प्रदर्शित की जाएगी। दुनिया का पहला थ्री डी प्रिंटेड मंदिर किस राज्य में बनाया जाएगा? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, तेलंगाना राज्य में दुनिया का पहला थ्री डी प्रिंटेड मंदिर बनाया जाएगा। देखिए तेलंगाना ने सिद्दीपेट जिले के बुरुगुपल्ली में स्थित दुनिया के पहले थ्री डी मुद्रित मंदिर का अनावरण किया है। यह मंदिर 4000 वर्ग फुट में फैला हुआ और 35.5 फुट की ऊंचाई पर स्थित है।
अब बारी है लास्ट क्वेश्चन की। गंगा सागर मेला 2024 किस राज्य में आयोजित किया गया? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, पश्चिम बंगाल में गंगा सागर मेला 2024 का आयोजन किया गया। देखिए गंगा सागर मेला 2024 पश्चिम बंगाल के दक्षिण 24 परगना जिले में आयोजित किया गया। गंगा सागर मेला भारत का दूसरा सबसे बड़ा मेला है। यहीं पर दोस्तों हमारे क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए, पर आज आपके लिए एक क्विज क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको मुझे देना है। 10वां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2024 किस शहर में मनाया गया, ये आपको कमेंट करके बताना है। लखनऊ, हरिद्वार, श्रीनगर, नासिक, किस शहर में इसे मनाया गया है आप जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए। यहीं पर दोस्तों हमारा वीडियो एंड होता है। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा ये हमें कमेंट करके ज़रूर फीडबैक दीजिए। आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।